Hey guys, welcome back to the channel. और काफ़ी दिनों बाद जो discover 100T है फाइनली उसके जो सारे पार्ट्स हैं वो आ चुके हैं, तो इसको अपन फाइनली जो असेंबल है वो करना शुरू कर सकते हैं। ये होने वाला है एज यूजुअल इसका पार्ट वन, और इसके अंदर देखेंगे कि हम इंजन है उसको कहाँ तक रीबिल्ड कर पाते हैं। उसके अलावा जो बाकी का बचा हुआ काम होगा वो आपको पार्ट टू में देखने को मिलेगा। और पार्ट वन के अंदर गियर बॉक्स और लेफ़्ट साइड का जो कवर है वहाँ तक का काम तो फॉर श्योर हो जाएगा, और उससे आगे कितना कर पाते हैं, मतलब इसके अंदर कितना ऐड कर पाते हैं वो देख लेंगे। तो बस ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते और सीधा जो इसकी रिबिल्ड है उसको स्टार्ट करते हैं। और रिबिल्ड में सबसे पहली चीज़ होने वाली है वो होने वाली है इन सारे पार्ट्स की जो साफ़ सफाई है वो, तो वो आपको अच्छे से इनको क्लीन करना है। और फिर सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो होने वाली है, जो कि आपका काम आसान करेगी, वो होने वाली है पार्ट्स का अरेंजमेंट। और यहाँ पर मैंने इन सारे पार्ट्स को इस तरीके से अरेंज किया है जिस तरीके से ये इंजन में असेंबल होने वाले हैं। तो यहाँ से शुरू करेंगे, उसके बाद ऑल the way ऊपर तक जाएंगे, फिर से यहाँ से शुरू करेंगे, फिर से। तो इससे क्या होगा कि काफ़ी ज़्यादा टाइम है वो बच जाता है और असेंबली है वो जल्दी हो जाती है। ये चीज़ आप माइंड में रखें। और फिर हम काम करना शुरू करेंगे सबसे पहले हमारा जो एल एच साइड का क्रैंककेस है उसके ऊपर, और इसमें इंस्टॉल करेंगे सबसे पहले एक bearing जो कि यहाँ पर लगता है, आउटपुट शाफ्ट bearing बोलते हैं इसको, कुछ इस तरीके का। और bearing को इंस्टॉल करने के वैसे तो काफ़ी सारे तरीके हैं, लेकिन इस वीडियो में मैं एक जो मेथड है जो सबसे इजी है, जो ज़्यादातर लोग कर पाएंगे, उसको शो कर रहा हूँ। सबसे पहले bearing में जिस साइड bearing का जो नंबर है वो लिखा हुआ हो और उसका जो ब्रांड है उसका नेम लिखा हुआ हो, वो ऊपर की साइड रखना है। और इसको यहाँ पर ड्रॉप करने से पहले थोड़ा सा इसकी जो आउटसाइड वाली जो रेस है उसको लुब्रिकेट करेंगे। और सेम प्रोसेस हमें जो ये वाला सेक्शन है जहाँ पर bearing इंस्टॉल होगा वहाँ पर करनी है। उसके बाद bearing को यहाँ पर कुछ इस तरीके से प्लेस करना है। और लुब्रिकेशन के लिए इस पूरी वीडियो में मैं जो ऑयल यूज़ करने वाला हूँ वो इंजन ऑयल होने वाला है। ये बजाज का ten W thirty engine oil है, जो कि स्पेसिफिकली बजाज ने रिकमेंड कर रखा है ये जो इनके लोअर कैपेसिटी इंजन है उनके लिए। तो उसको मैंने एक कंटेनर है उसके अंदर रख रखा है और उसकी हेल्प से मैं जितने भी पार्ट्स हैं उनको लुब्रिकेट करने वाला हूँ। और bearing को ड्राइव करने के लिए इसका जो आउटर डायमीटर है उसकी साइज़ का एक सॉकेट लेना है, उसको इसके ऊपर रखना है और उसके बाद एक मैलेट की हेल्प से इसको टैप करना है। ड्राइव करते टाइम आप एक चीज़ मेक श्योर करें कि ये इवनली ड्राइव इन हो। अगर एक साइड से ज़्यादा पुश हो जाएगा, एक साइड से प्रॉपरली पुश नहीं होगा, तो फिर bearing है वो गलत डायरेक्शन में इंसर्ट होने लग जाएगा। चांसेस हैं कि bearing इंस्टॉल ना हो, और अगर होगा तो वो जो क्रैंककेस हैं उसको डैमेज कर सकता है।
और bearing है वो पूरा प्रॉपरली सीट हो गया है या नहीं उसको चेक करने के दो मेथड्स हैं। या तो आप इसको जब टैप कर रहे हैं तब आपको जो साउंड आएगी उसमें थोड़ा सा भारीपन आ जाएगा, और अगर उस तरीके से आप चेक नहीं कर सकते हैं तो फिर आप इसको इस साइड से चेक कर सकते हैं कि इसकी bearing की जो आउटर लिप है वो जो इसकी क्रैंकेस की वॉल है उससे प्रॉपरली सीट हो गई है या नहीं। और bearing को इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पर एक स्पेसर लगता है, तो उस स्पेसर को प्लेस कर देंगे कुछ इस तरीके से। और साथ ही साथ ये जो नीडल bearing है इसको लुब्रिकेट कर लेंगे, और ये वाली जो वाल है इसको, और इन सारे होल्स को जिनके अंदर या तो जो गियर शिफ्टर ड्रम है वो लगेगा या फिर उसकी जो शाफ्ट्स हैं वो लगेंगी। और जो bearing हमने इंस्टॉल किया है अगर वो लुब्रिकेटेड नहीं है तो उसको भी कर लें। और अब मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ, जो कि होने वाला है हमारा जो गियर बॉक्स है उसकी असेंबली और उसके बाद उसकी इंस्टॉलेशन। तो सबसे पहले इसकी जो असेंबली है उसकी बात करते हैं। तो आप लोगों के लिए इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करने के लिए मैंने जितने भी गियर्स हैं उनके जो टीथ्स हैं उनका जो नंबर है वो काउंट करके यहाँ पर लिख दिया है, एंड I hope कि आप लोगों को अच्छे से दिख रहा होगा। वैसे जब मैं इनको इंस्टॉल करूँगा तब मैं बताऊँगा कि कौन सा जो गियर मैं इंस्टॉल कर रहा हूँ उसके कितने टीथ हैं, तो I think वो उसमें कवर अप हो जाएगा एनीवेज। और अब एक और सवाल है जिसका मैं अभी आंसर कर देता हूँ, because मैंने कमेंट में देखा था, I think एक या दो कमेंट्स ऐसे आ रखे थे कि कौन सा गियर कौन सा है वो तो नहीं बताया, तो इसमें मैं बता दूंगा और उसकी एक मैं ट्रिक भी बता देता हूँ जो कि आपको आइडेंटिफाई करने में काफ़ी हेल्प करेगी। तो ये हमारी इनपुट शाफ्ट है और ये इनपुट शाफ्ट के गियर्स हैं, ये हमारी आउटपुट शाफ्ट है और ये आउटपुट शाफ्ट के गियर्स हैं। तो इनपुट शाफ्ट में जो गियर सबसे छोटा होगा वो फर्स्ट गियर होगा, और जो गियर सबसे बड़ा होगा साइज में वो उसका फिफ्थ गियर होगा, जो कि इस केस में ये वाला है, ये फिफ्थ गियर है और ये फर्स्ट गियर है जो कि इनपुट शाफ्ट के ऊपर ही लगा हुआ है। अब अगर ये सिक्स्थ गियर होता तो वो सिक्स्थ गियर हो जाता सबसे बड़ा, और अगर फोर्थ होता तो फोर्थ गियर हो जाता सबसे बड़ा। और आउटपुट शाफ्ट है उसमें इसका जस्ट अपोजिट है, जो सबसे बड़ा गियर है वो होने वाला है फर्स्ट गियर, और जो सबसे छोटा गियर है वो होने वाला है फिफ्थ गियर। इसमें भी अगर फोर्थ होता तो फोर्थ हो जाता सबसे छोटा, अगर सिक्स्थ होता तो सिक्स्थ हो जाता सबसे छोटा। एक चीज़ और असेंबल करने से पहले फिगर आउट कर लेते हैं, वो ये है कि गियर्स के जो नंबर्स हैं उनके अकॉर्डिंग आप जो गियर्स हैं उनको जज ना करें कि मतलब इसके जो टीथ की जो नंबर है वो सबसे ज़्यादा है तो ये सबसे बड़ा गियर हो गया तो ये फर्स्ट गियर हो गया, ऐसा नहीं है। उसका एक एग्जांपल अभी दिखा देता हूँ आप लोगों को। ये इनपुट शाफ्ट के दो गियर्स हैं, ये है फोर्थ गियर और ये है फिफ्थ गियर। और जैसा कि हमारा इनपुट शाफ्ट वाला रूल था, सबसे छोटा जो गियर है वो फर्स्ट होगा, सबसे बड़ा जो गियर वो फिफ्थ होगा। ये फिफ्थ गियर है, साइज में ये सबसे बड़ा है, लेकिन गियर्स इसमें ज़्यादा हैं, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि जो गियर के नंबर हैं, जैसे कि ये 23 टीथ है, ये 22 टीथ है, उसके हिसाब से आप इनको अरेंज ना करें, इनकी साइज़ के हिसाब से आपको जज करना पड़ेगा। जैसे कि इसकी साइज़ सबसे बड़ी है तो ये फिफ्थ हो गया, इसकी साइज़ आउटपुट शाफ्ट के केस में सबसे बड़ी है तो ये फर्स्ट गियर हो गया, क्योंकि आउटपुट शाफ्ट में उसका उल्टा होता है।
और अब करेंगे इसकी असेंबली। उससे पहले एक और लास्ट टिप है, वो भी सुन लो। इसमें क्या है कि ये वाला जो गियर बॉक्स है इसमें जितने भी ये वॉशर्स हैं और ये सर्क्लिप्स हैं ये सब सेम साइज़ की हैं। तो जब भी मैं बोलूं कि यहाँ पर एक वॉशर लगेगा तो आप कोई भी एक वॉशर लगा सकते हैं इस टाइप का, और जब भी मैं बोलूं कि यहाँ पर एक सर्क्लिप लगेगी तो आप इस टाइप की कोई भी सर्क्लिप लगा सकते हैं। और साथ ही साथ ये दोनों किसी भी डायरेक्शन में लग सकती हैं, मतलब इसको आप इस तरीके से भी लगा सकते हैं और इस तरीके से भी, सेम सर्क्लिप के साथ इस तरीके से भी लगा सकते हैं और इस तरीके से भी। तो अब सीधा इसकी जो असेंबली है उसकी तरफ मूव ऑन करते हैं। सबसे पहले जो आउटपुट शाफ्ट है उसकी बारी है। आउटपुट शाफ्ट को मैंने कुछ इस तरीके से होल्ड कर रखा है कि इस साइड इसका जो स्प्रोकेट लगेगा वो वाला हिस्सा है और ये साइड है ये क्रैंककेस के अंदर जो bearing है उसके अंदर इंस्टॉल हो जाएगी। और अभी सबसे पहले ये वाली गियर लगेगी जो कि हमारा सेकंड गियर है, 31 टीथ इसका जो टीथ काउंट है वो है। इसको, इसका जो एक खड्डे वाला सेक्शन है इसको इस साइड रखेंगे, जो प्लेन सेक्शन है उसको स्प्रोकेट की साइड रख के कुछ इस तरीके से लगा देंगे। उसके बाद बारी आएगी इसकी जो sleeve है उसको लगाने की। तो sleeve है उसको हमें कुछ इस तरीके से लगाना है कि sleeve का जो ये वॉशर वाला सेक्शन है बस ये दिखे, जो sleeve है वो हमारी जो गियर है उसके अंदर लग जाए। तो कुछ इस तरीके से हम इसको लगा देंगे। और इस वाले गियर बॉक्स में sleeve है वो एक और है जो कि कुछ इस तरीके की दिखती है, लेकिन वो ये वाली जो शाफ्ट है इसमें जहाँ पर हमने वो sleeve लगाई है उसकी जगह नहीं लग सकती because इसकी साइज़ है वो छोटी है। अब हमने गियर है वो लगा दी, उसकी जो sleeve है उसको लगा दिया। अब ये जो दोनों पार्ट हैं इनको होल्ड करने के लिए हम यहाँ पर एक सर्क्लिप लगाएंगे और उसको लगाने के लिए मैं एक सर्क्लिप इंस्टॉल करने के लिए टूल आता है उसको यूज़ कर रहा हूँ। इस टूल की हेल्प से जो सर्क्लिप है उसको थोड़ा सा एक्सपेंड कर लेंगे और उसके बाद उसका जो स्लॉट है वहाँ तक इसको लेकर के जाएंगे। और जैसे ही जो सर्क्लिप है वो उसका जो स्लॉट है उसके अंदर इंसर्ट होगी तो आपको एक क्लिक की साउंड आएगी कुछ इस तरीके से। और ये हमारा गियर है ये लग चुका है। उसके बाद लगेगा हमारा फिफ्थ गियर। तो इसमें जिस साइड ये तीन टीथ बने हुए हैं वो साइड इस साइड लगेगी because ये साइड प्लेन है और हमें ये वाला जो गियर है इसको इंगेज करने के लिए कुछ चाहिए। तो इसके जो टीथ्स हैं उनको कुछ इस तरीके से अलाइन करके यहाँ पर लगा देंगे और ये इसमें फिट हो भी रहा, आप देख सकते हैं। अब ये इतना मूव करेगा यहाँ तक, तो ये इससे आगे ना जाए इसके लिए एक सर्क्लिप है वो फिर से लगानी पड़ेगी इस वाले स्लॉट में, और इसको भी जब लगाएंगे तो क्लिक की साउंड आएगी। अब ये वाली जो सर्क्लिप हमने लगाई है इसके अंदर कट बना हुआ है, ये पूरी प्लेन नहीं है, लेकिन हमें यहाँ पर ये वाली जो गियर है इसको लगाना है। तो उसके लिए हमें सबसे पहले एक वॉशर लगाना पड़ेगा। तो वॉशर है उसको लगा दिया। अब बारी है हमारी जो 24 टीथ की जो गियर है उसको लगाने की। वैसे ये जो फिफ्थ गियर वाली जो गियर लगाई थी ये 20 टीथ की है, I hope आप लोगों ने देख लिया होगा। अब इसमें आप देख सकते हैं एक साइड स्लॉट बने हुए हैं, जिस साइड जो सेलेक्टर है उसके टीथ्स हैं वो इंगेज होते हैं और एक साइड प्लेन है। अब ये वाला जो सेलेक्टर है इसमें इस साइड कुछ भी नहीं बना हुआ है, प्लेन है, तो जो प्लेन वाली साइड है वो इसकी तरफ रख देंगे कुछ इस तरीके से। अब हमें इसको लॉक करना है, लेकिन लॉक करने से पहले फिर से हमें एक वॉशर है उसको लगाना है, और वॉशर को जब लगा लेंगे तब इसको लॉक करने के लिए जो सर्क्लिप है उसको लगाएंगे। सर्क्लिप है वो अच्छे से लग चुकी है। अब बारी आती है हमारा 25 टीथ का जो गियर है, ये फोर्थ गियर की गियर है, इसको लगाने की। तो ये वाली जो गियर है इसमें दोनों साइड तीन टीथ्स बने हुए हैं जो कि सिलेक्शन का काम करते हैं, लेकिन इसको हमें ये वाली साइड है ये इस साइड करके लगाना है। जिस साइड जो गियर है उसकी साइड जो टीथ्स बने हुए हैं उनको इस साइड रखना है। ऐसा क्यों है वो नेक्स्ट जो पार्ट लगेगा उसमें पता चल जाएगा। एक बार के लिए इसको जिस तरीके से मैंने बताया उस तरीके से लगा देते हैं। और उसके बाद ये वाली जो गियर है जो कि हमारा फर्स्ट गियर है उसको लगाना है। ये 34 टीथ का है और इसको लगाने की डायरेक्शन भी सिंपल है। इसमें जिस साइड खड्डे वाला सेक्शन है उसको अंदर की तरफ रखेंगे और जिस साइड प्लेन साइड है उसको बाहर की तरफ रखेंगे। लेकिन इसको लगाने से पहले हमें एक sleeve लगानी है और sleeve में जो ये वॉशर वाला जो सेक्शन है, जो कि sleeve की जो साइज है उससे थोड़ा बड़ा जो सेक्शन है उसको हम इस साइड रखेंगे जिस साइड स्प्रोकेट है, कुछ इस तरीके से। और उसके बाद ये वाली जो गियर है इसको कुछ इस तरीके से लगाना है। जो हमने फोर्थ गियर वाली जो गियर लगाई थी उसको अगर हम देखते हैं तो ये इसके अंदर सही तरीके से इंस्टॉल हो रही है। और इतना जब आप इसको असेंबल कर लें तो उसके बाद आपको एक इस टाइप का वॉशर है उसको लगाना है। और इस टाइप के भी दो वॉशर्स हैं, लेकिन यहाँ पर जो वॉशर लगेगा वो ये वाला होगा। अगर आप इसको लगाने की ट्राई करेंगे तो इसके अंदर काफ़ी प्ले आपको दिखेगी, और अगर आप इसको लगाएंगे तो ये प्रॉपरली लग जाएगा। तो इसी के साथ हमारी जो आउटपुट शाफ्ट है वो होती है कंप्लीट। अब करते हैं जो इनपुट शाफ्ट है उसको असेंबल। तो इनपुट शाफ्ट को कुछ इस तरीके से होल्ड कर रखा है अभी मैंने कि इसका जो सेक्शन आर एच साइड में जाता है वो ये वाला है और जो क्रैंककेस में लगेगा वो ये वाला है। ये हमारा फर्स्ट गियर है जो कि जो शाफ्ट है उसी के अंदर फैब्रिकेटेड है। उसके बाद लगाना है फोर्थ गियर जो कि ये वाला है और इसका जो टीथ काउंट है वो 23 टीथ्स है। इसको कुछ इस तरीके से लगाएंगे कि इसकी जो ये प्लेन साइड है ये यहाँ पर रहे और जिस साइड ये कट्स बने हुए हैं जिनके अंदर जो सेलेक्टर के जो टीथ्स हैं वो आकर के लगते हैं वो इस साइड रखेंगे। तो इसको कुछ इस तरीके से लगा देंगे। उसके बाद ये फ्रीली मूव होता रहे उसके लिए हमें सबसे पहले एक वॉशर लगाना है और फिर इसको इसकी पोजीशन पर लॉक करने के लिए एक सर्कलिप लगानी है। फिर ये वाली गियर लगेगी जो कि थर्ड गियर की है और इसमें जो टीथ काउंट है वो 18 है। और इसको लगाने का तरीका कुछ इस तरीके से होने वाला है कि जिस साइड गियर है और तीन जो टीथ्स बने हुए हैं वो इस साइड रखेंगे और जिस साइड गियर नहीं है सिर्फ तीन टीथ्स बने हैं उसको अंदर की साइड रखना है।
इसको कुछ इस तरीके से लगाना है। और उसके बाद इसको लॉक करने के लिए लगेगी एक सर्क्लिप, और सर्क्लिप लगाने के बाद जो गियर है उसमें इतना मूवमेंट रहना चाहिए। उसके बाद लगेगा एक वॉशर, और फिर लगाएंगे जो फिफ्थ गियर की गियर है उसको, जिसमें 22 टीथ्स हैं, और इसमें जिस साइड स्लॉट्स बने हुए हैं वो हिस्सा अंदर की तरफ रखेंगे और जो प्लेन सेक्शन है वो बाहर की तरफ रहेगा, कुछ इस तरीके से। एक बार इंगेज करके देख लें कि जो गियर हमने लगाई है वो प्रॉपरली इंगेज हो रही है। उसके बाद लगेगी हमारी सेकंड गियर की गियर, जिसके अंदर 17 टीथ हैं, और इसके अंदर डायरेक्शन मैटर नहीं करती है। इसको आप ऐसे भी लगा सकते हैं और ऐसे भी लगा सकते हैं। तो इसको सिंपली यहाँ पर लगाना है और लास्ट में ये वाला जो वॉशर है ये यहाँ पर लग जाएगा। और जब आप इनको इतना असेंबल कर लें तो उसके बाद आप इनको जिस डायरेक्शन में क्रैंककेस है उसके अंदर लगाने वाले हैं उस तरीके से एक दूसरे के अगेंस्ट लगा करके देख लें कि सारे जो गियर्स हैं वो आपको प्रॉपरली लग रहे हैं या नहीं। और अभी इनको एज it is रखते हुए जो क्रैंककेस है उसके अंदर इंस्टॉल करना है। और इंस्टॉल करते टाइम जिस साइड स्प्रोकेट लगने वाला है चैन वाला, उसको इस साइड रखेंगे और जो इनपुट शाफ्ट है उसका ये वाला पोर्शन इस साइड रहेगा, और इन्हें इन दोनों bearing के साथ अलाइन करके कुछ इस तरीके से पुश करना है। और साथ ही साथ यहाँ पर एक जो वॉशर लगता है, मेक श्योर कि वो लगा हुआ हो। और उसके बाद ये कुछ इस तरीके से इंस्टॉल हो जाएंगे। साथ ही साथ यहाँ पर जो वॉशर लगा हुआ है उसको भी लगा रहने दें। और अभी इनको मैं थोड़ा सा लुब्रिकेट कर लेता हूँ। वैसे ये प्रोसेस काफ़ी पहले करनी थी जब इनको इंस्टॉल कर रहे थे, लेकिन मैं अगर इनको उस टाइम लुब्रिकेट करता तो फिर आपको कैमरा के अंदर काफ़ी ज़्यादा रिफ्लेक्शन मिलता और जो पार्ट्स हमने इंस्टॉल किए थे गियर्स वाले वो आपको प्रॉपरली दिख नहीं पाते। अब बारी है जो शिफ्ट फोक्स हैं उनको इंस्टॉल करने की। तो इनमें दो शिफ्ट फोक्स हैं वो सेम साइज़ के हैं और एक जो शिफ्ट फोक है वो अलग साइज़ का है। तो इस वाले को हमें इनपुट शाफ्ट है उसमें लगाना है, और जो दो बड़े शिफ्ट फोक्स हैं जिनकी साइज़ बड़ी है उनको हम आउटपुट शाफ्ट है उसकी तरफ लगाएंगे। और ये लगाने में बाई डायरेक्शनल बिल्कुल भी नहीं है। इसको अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये वाला जो इसका सेक्शन है ये इस साइड काफ़ी कम है और इस साइड थोड़ा ज़्यादा है। तो जिस साइड ये वाला सेक्शन ज़्यादा है वो साइड हमें नीचे की तरफ रखनी है। तो सबसे पहले इसको मैं लगा लेता हूँ। और इनको लगाने के लिए ये वाली जो गियर है जिसके अंदर जो टीथ्स हैं वो बने हुए थे उसके बीच में स्लॉट बना हुआ है, ये कुछ इस तरीके से उस स्लॉट में लगेगा और इसको कुछ इस तरीके से एक बार लगा करके छोड़ देते हैं। और इन दोनों को लगाने का तरीका कुछ इस तरीके से होने वाला है। ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट कुछ इस तरीके से लगेंगे और इनको इस तरीके से हम प्लेस करेंगे। बेसिकली नीचे जो लगेगा उसमें ये वाला जो पोर्शन है ये नीचे की साइड रहेगा और ये वाला जो पोर्शन है जो कि अमाउंट में ज़्यादा है वो ऊपर की साइड रहेगा। तो सबसे पहले इसको लगा देता हूँ मैं एक बार।
कुछ इस तरीके से। और उसके बाद जो दूसरा है उसका ये वाला सेक्शन नीचे की साइड रखेंगे और ये जिस साइड कम पोर्शन है वो ऊपर की साइड रख के इसको यहाँ पर लगाएंगे कुछ इस तरीके से। उसके बाद लगाना है शिफ्टर ड्रम को। तो शिफ्टर ड्रम में जिस साइड का डायमीटर छोटा है वो नीचे की साइड रहेगा और जिस साइड का डायमीटर बड़ा है वो ऊपर की साइड रहेगा और ये यहाँ पर लगेगा। तो इसको जस्ट यहाँ पर कुछ इस तरीके से ड्रॉप करना है। और अब बारी आती है जो शिफ्टर फोक्स हैं उनकी जो पिन्स हैं उनको जो शिफ्टर ड्रम है उसके अंदर जो ये स्लॉट्स बने हुए हैं इनके अंदर स्लॉट करने की। तो इस साइड जगह काफ़ी अच्छी है तो इस साइड लगा करके दिखा देता हूँ और दूसरी साइड क्या है कि जगह की थोड़ी कमी है दिखाने के लिए, तो आप समझ जाना। बेसिकली ये वाली जो पिन है ये बीच में लगेगी because इसको अगर आप थोड़ा सा अलाइन करके देखते हैं तो ये ऑलमोस्ट सेंटर में ही अलाइन हो रही है और नीचे इसको आप पुश कर नहीं सकते। तो इसको उठाना है और जो इसकी ये गैलरी बनी हुई है शिफ्टर ड्रम के अंदर, इसके अंदर इसको स्लॉट करना है कुछ इस तरीके से। उसके बाद इसकी जो पिन है उसको इंस्टॉल करते हैं। तो इसको मैंने थोड़ा सा लुब्रिकेट कर लिया है। तो जो शिफ्ट फोक है उसका जो होल है उसको और जो क्रैंककेस के अंदर होल है उसको अलाइन करके जो पिन है उसको कुछ इस तरीके से ड्रॉप कर देंगे और थोड़ा सा इसको पुश करना है एंड that's it. और इस साइड थोड़ी स्पेस कंजस्टेड है तो नीचे वाली जो शिफ्ट फोक है उसकी जो पिन है वो शिफ्टर ड्रम के नीचे वाले स्लॉट में लगानी है और ऊपर वाली जो पिन है उसको सबसे ऊपर वाले स्लॉट में लगाना है। और उसके बाद इसकी जो शाफ्ट है शिफ्ट फोक्स की शाफ्ट, उसको मैंने लुब्रिकेट कर लिया है और अब जो होल्स हैं उनको अलाइन करके इसको ऑल the way insert कर देते हैं। और ये वाली जो शाफ्ट है इसके अंदर दो शिफ्ट फोक्स लगे हुए हैं, तो उन दोनों के होल्स को अलाइन करके इसको क्रैंककेस है उसके होल के साथ प्लेस करना है। अब बारी है जो गियर बॉक्स हमने इंस्टॉल किया है उसको चेक करने की। तो वैसे यहाँ पर जो चेकिंग होती है उस वाले मेथड को मैं उतना ज़्यादा एक्यूरेट नहीं मानता हूँ, बट फिर भी किसी ने कमेंट कर रखा था तो वो भी मैं शो कर देता हूँ। बेसिकली जो गियर्स हैं उनको आप रोटेट कर सकते हैं फ्रीली। इसका मतलब ये है कि एक बार में एक ही गियर इंगेज्ड है। That means कि हमारा जो गियर बॉक्स है उसकी जितनी भी शाफ्ट्स वगैरह हैं, उसके जितने भी गियर्स वगैरह हैं वो हमने प्रॉपरली लगा रखे हैं। दूसरा तरीका चेक करने का ये है कि जो ड्रम है उसको रोटेट करते जाइए और जो शाफ्ट है उसको घुमाते जाइए, तो जो गियर्स हैं वो इंगेज होने चाहिए प्रॉपरली। लेकिन because ये जो गियर बॉक्स है इसको ऊपर की साइड से होल्ड करने के लिए हमारे पास कुछ भी सपोर्ट नहीं है, तो चांसेस हैं कि काफ़ी सारी चीज़ें हैं वो उतनी स्मूथली ना हो पाएँ जितना कि हम एक्सपेक्ट करते हैं, तो इसलिए यहाँ पर मैं चेक नहीं करता हूँ। अब बारी आती है जो crankshaft है उसको इंस्टॉल करने की। तो crankshaft में जिस साइड टाइमिंग चेन का स्प्रोकेट लगा हुआ है वो साइड हम ऊपर की तरफ रखेंगे, because Bajaj की जो बाइक्स हैं उनमें टाइमिंग चेन है वो आर एच साइड में आती है और ये जो क्रैंककेस हमने ले रखा है ये एल एच साइड का है। तो सबसे पहले इसका जो bearing है एल एच साइड का उसको लुब्रिकेट कर लेते हैं। इसका जो आउटर डायमीटर है थोड़ा सा लुब्रिकेट उसको भी कर लेते हैं। और उसके बाद इसको कुछ इस तरीके से होल्ड करके यहाँ पर एक स्पेसर लगता है प्लास्टिक का जो कि हमने पहले लगा दिया था, इसको सिंपली इंसर्ट करना है और फिर थोड़ा सा पुश करना है। पुश करते टाइम एक चीज़ आप मेक श्योर करें कि जो कनेक्टिंग रोड है वो इसका जो ये वाला सेक्शन है वहीं पर रहे। और कुछ इस तरीके से जो क्रैंक है वो अपनी पोजीशन पर इंस्टॉल हो चुकी है। और उसको चेक करने का तरीका ये है कि जो कनेक्टिंग रोड है उसको आप इस साइड क्रैंक के से टच कर सकते हैं, ना कि इसके ऊपर से आप इसको इस साइड लेकर के आ सकते हैं। अब इस साइड का जो bearing है उसको भी लुब्रिकेट कर लेते हैं और साथ ही साथ थोड़ा सा जो ऑयल है वो यहाँ पर भी फिल कर देते हैं, जिससे कि जो कनेक्टिंग रोड का नीडल bearing है वो भी लुब्रिकेटेड रहे। और discover 100T की जो crankshaft है उसके अंदर यहाँ पर एक ऑयल प्लंजर लगता है जो कि इसमें ऑयल सप्लाई के लिए हेल्प करता है। तो ये उसकी spring है। सबसे पहले जो spring है इसको यहाँ पर कुछ इस तरीके से प्लेस कर देंगे, इसकी डायरेक्शन मैटर नहीं करती है। और उसके बाद इसको थोड़ा सा पुश कर देते हैं अंदर की साइड। और फिर यहाँ पर आपको एक होल दिख रहा होगा, उस होल में से ये जो पिन है, इसको आप नीडल बोलना चाहें तो नीडल बोल सकते हैं, इसको इंसर्ट करना है। और इसको ऑल the way insert करने के लिए हमें एक छोटे फ्लैट हेड Screwdriver की हेल्प से जो spring है उसको थोड़ा सा कंप्रेस करना पड़ेगा। और उसके बाद हम जो ये पिन है इसको इंसर्ट कर सकते हैं। और जो पिन है उसको दूसरी साइड जो होल दिख रहा है उसके अंदर इंसर्ट करके हमें छोड़ना है। तो जो spring है उसको कंप्रेस रखते हुए जो पिन है उसको पुश कर देते हैं। और कुछ इस तरीके से इसका जो ऑयल प्लंजर है उसकी जो पिन है और spring है वो लग गई है। और एक चीज़ आप मेक श्योर करें इसको लगाने के बाद कि जो पिन है वो दोनों साइड से बाहर नहीं निकली हुई होनी चाहिए। अब बारी आती है जो kick शाफ्ट है उसकी spring को इंस्टॉल करने की। तो spring है वो कुछ इस तरीके से दिखती है और इसमें ये वाला जो सेक्शन है वो यहाँ पर ये वाला जो होल है उसके अंदर इंसर्ट होगी। तो इस वाले सेक्शन को उस वाले स्लॉट के साथ अलाइन करते हुए जो spring है उसे हमें कुछ इस तरीके से ड्रॉप करना है। और अब लगानी है दो डाउल्स। तो डाउल्स लगाने के लिए जो क्रैंककेस है उसके अंदर चार जगह दे रखी हैं, एक यहाँ पर है, दूसरी यहाँ पर है, थर्ड वन ये रही और फोर्थ वन यहाँ पर है। तो इन चार में से किन्हीं भी दो ऐसे स्लॉट्स में जो एक दूसरे के क्रॉस में होने चाहिए उनमें आप जो डाउल है उसको लगा सकते हैं। मैं एक डाउल इस वाले स्लॉट में लगा रहा हूँ और जो दूसरी वाली डाउल है उसको इस वाले स्लॉट में। और अब बारी आती है जो आर एच कवर है उसको इंस्टॉल करने की, लेकिन उससे पहले इसका ये वाला जो सरफेस है उसको क्लीन कर लेते हैं, जिससे कि जो गैस्केट हम अप्लाई करेंगे आर एच कवर पे वो इस पे अच्छे से स्टिक हो जाए। बेसिकली यहाँ पर कोई भी ऑयल वगैरह ग्रीस वगैरह नहीं रहना चाहिए। लेकिन आर एच कवर को इंस्टॉल करने से पहले उसको प्रेप करना पड़ेगा और प्रेपिंग के लिए सबसे पहला वाला स्टेप होने वाला है ये जो bearing है इसको इंस्टॉल करना। तो अगेन bearing की इंस्टॉलेशन थोड़ी देर पहले ही बताई थी, अब फिर से रिपीट नहीं करने वाला हूँ मैं, तो इसको जल्दी से मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ। उसके बाद लगानी है स्टॉपर प्लेट और उसका एक स्क्रू, और स्क्रू को लगाने के लिए हमें थ्रेड लॉकर चाहिए। तो बजाज वाले काफ़ी दयालु हैं, उन्होंने जो गैस्केट का जो किट आता है इस बाइक के लिए उसमें एक छोटा सा टाइनी सा थ्रेड लॉकर है, उसका पैकेज अवेलेबल कराया है। तो थोड़ा सा जो थ्रेड लॉकर है वो इसके ऊपर अप्लाई कर लेते हैं। उसके बाद जो स्टॉपर प्लेट है उसको कुछ इस तरीके से प्लेस करना है और फिर जो स्क्रू है उसको टाइट कर देंगे।
और अब इसको टर्न अराउंड करके सबसे पहले इसका जो सरफेस है उसको अच्छे से क्लीन कर लेते हैं। और अब लगाना है हमें सीलेंट। तो सीलेंट कैसे अप्लाई होता है उसके लिए आपको किसी और इंजन की रीबिल्ड वीडियो देखनी पड़ेगी, किसी एक का आई बटन में लिंक दे दूंगा। अभी के लिए मैं जस्ट आपको अप्लाई करके दिखा देता हूँ। तो कुछ इस तरीके से आपको जो गैस्केट है उसको अप्लाई करना है। वैसे जिन लोगों ने होंडा का Engine Rebuild देखा है वो सोच रहे होंगे कि बजाज में ज़्यादा क्यों अप्लाई किया है, तो समझ जाओ बस। अब बारी आती है इसको इंस्टॉल करने की। तो फ्लिप करते हैं सबसे पहले इसको। उसके बाद इसके जो होल्स हैं इनको जितने भी हमारे ये वाले पार्ट्स हैं इनके साथ अलाइन करना है। साथ ही साथ एक बार फिर से मेक श्योर कर लें कि सारी चीज़ें प्रॉपर्ली लग गई हैं क्या और सब कुछ प्रॉपर्ली लुब्रिकेटेड है क्या। ये वाला वॉशर है, इसको अच्छे से देख लेना लगा हुआ है या नहीं। और अब इसको ड्रॉप कर देते हैं। उसके बाद जो आर एच कवर है उसको एल एच कवर में जहाँ पर हमने डाउल्स लगाई थी वहाँ प्रॉपर्ली अलाइन करना है और उसके बाद इसको पुश करना है। और अगर आपने सब कुछ सही से लगाया होगा, सही से सब कुछ अलाइन किया होगा, तो बिना कोई टैप वगैरह किए या एक्सटर्नल ज़्यादा फोर्स लगाए आप इसको हाथों की हेल्प से ही कुछ इस तरीके से प्रेस कर पाएंगे एक दूसरे के अगेंस्ट। और अब सबसे पहले राइट साइड में हम तीन बोल्ट्स हैं उनको लगाएंगे। अभी इनको फुल टाइट नहीं करना है, जस्ट हैंड टाइट करके छोड़ना है। दो बोल्ट्स हैं वो सेम साइज़ के हैं, सबसे लंबे हैं, वो यहाँ पर लगेंगे, एक यहाँ पर, दूसरा यहाँ पर। और ये वाला जो बोल्ट है इसकी साइज़ आप अभी नोट कर सकते हैं। इसमें वैसे ये जो वॉशर टाइप जो सेक्शन बना हुआ है ये थोड़ा बड़ा है एक नॉर्मल बोल्ट के कंपैरिजन में, और इसको यहाँ पर लगाना है। और अभी इनको हैंड टाइट कर देते हैं। अभी इनको प्रॉपर टाइट नहीं कर रहे हैं, प्रॉपर टॉर्क पे पहले लेफ्ट साइड में बोल्ट्स हैं उनको लगाएंगे, फिर टाइट करेंगे। अभी जो क्रैंककेस है उसको फ्लिप कर लेते हैं और इस साइड लगाएंगे हम सेवन बोल्ट्स। तो छः जो बोल्ट्स हैं वो एक साइज़ के हैं और एक बोल्ट है वो थोड़ा डिफरेंट साइज़ का है। तो ये वाला बोल्ट है इसको यहाँ पर लगाना है, तो सबसे पहले इसको यहाँ पर लगा देते हैं। उसके बाद बारी आती है इन छः बोल्ट्स को लगाने की। तो ये छः बोल्ट्स वैसे ही हैं, इनका वॉशर वाला जो सेक्शन है वो थोड़ा सा बड़ा है। तो इन छः बोल्ट्स को one two three four five और सिक्स, इन छः जगह पर लगाना है। और उसके बाद इनको क्रिस क्रॉस पैटर्न में हैंड टाइट कर लेते हैं।
और हैंड टाइट करने के बाद अब बारी आती है इनको टॉर्क करने की। और टॉर्क करने के लिए जो सर्विस मैनुअल मुझे thanks to you guys मिली है, उसमें जो टॉर्क बता रखा है वो है 0.9 से 1.1 kgm, kilogram force metre भी बोलते हैं इसको या फिर किलो पाउंड मीटर भी बोलते हैं इसको, जो भी आप बोलना चाहें। मैं through out the video KGM बोलने वाला हूँ इसको। तो मैं 1 KGM लेकर के चल रहा हूँ, दोनों का बीच वाला पार्ट हो गया। आप 0.9 से 1.1 जो चाहें वो कर सकते हैं। और टॉर्क करने के लिए इनको क्रिस क्रॉस पैटर्न में टॉर्क करना है। और 1 KGM almost 9 newton metre के बराबर होता है। अगर आप न्यूटन मीटर में करना चाहें तो वो देख लेना आप। तो सबसे पहले ये वाला जो बोल्ट है इसको टॉर्क करते हैं, और जिस बोल्ट को टॉर्क कर लिया उसको मार्क कर देते हैं, जिससे कि दो बार टॉर्क ना हो। अब इसके जस्ट अपोजिट वही क्रिस क्रॉस पैटर्न फॉलो करना है। तो ये वाला बोल्ट है, इसको टॉर्क करते हैं। उसके बाद इसके अपोजिट जो बोल्ट है उसको टाइट करना है। और इसी तरीके से सारे जो बोल्ट्स हैं उनको टॉर्क करना है। तो मैं जल्दी से इनको टॉर्क कर लेता हूँ। अब इसको फिर से फ्लिप करते हैं और ये जो तीन बोल्ट्स हैं इनको भी टॉर्क कर लेते हैं। और इनका भी जो टॉर्क फिगर है वो सेम ही है। और अभी जितना भी एक्सेसिव सीलेंट हमें दिख रहा है उसको हम क्लीन कर लेंगे। क्लीन करने के लिए जो कपड़ा हम यूज़ करने वाले हैं वो क्लीन होना चाहिए, लेकिन सेक्रीफिशियल भी, because एक बार थ्री बॉन्ड लग गया उसके बाद आप ये जो कपड़ा है इसको भूल जाइए। और क्लीनिंग आपको कितनी अच्छी करनी है ये डिपेंड करता है कि आपको जो आउटलुक है वो कितना क्लीन चाहिए, क्योंकि एक बार ये ड्राई हो जाएगा उसके बाद इसको क्लीन करना काफ़ी मुश्किल होगा। तो मैं इसको क्लीन कर लेता हूँ और फिर नेक्स्ट स्टेप है वहाँ मिलता हूँ। तो अभी जो आर एच कवर है उसको प्रेप करेंगे, और उसको प्रेप करने के लिए सबसे पहले जो यहाँ पर kick शाफ्ट लगेगी उसकी एक स्टॉपर प्लेट लगती है जो कि कुछ इस तरीके से दिखती है। इसको कुछ इस तरीके से होल्ड करके यहाँ पर प्लेस करना है। और उसके बाद इसके ये दो एट मिलीमीटर के बोल्ट्स हैं, इन पे सबसे पहले थोड़ा सा थ्रेड लॉकर लगाएंगे और उसके बाद इनको वन के जी एम के ऊपर टॉक कर देंगे। उसके बाद जो शिफ्टर ड्रम है उसकी जो सेलेक्टिव प्लेट है उसको लगाना है। इसको गियर स्टार भी बोला जाता है। तो सबसे पहले इसके चार जो ये पिंस हैं इनको लगाएंगे। यहाँ पर यहाँ पर आपको पांच होल्स दिखेंगे, लेकिन जो हमें पिंस हैं वो सिर्फ चार होल्स में लगानी है। ये जो बीच वाला होल है इसके अंदर हम जो पिन है उसको नहीं लगाएंगे। और यहाँ पर एक पिन ऑलरेडी लगी हुई है, तो अगर ये डी अटैच होती है, वैसे मुझे लगता नहीं है कि ये निकलती है, लेकिन अगर ये निकली हुई है तो आपको इसको भी लगाना पड़ेगा।
उसके बाद जो सेलेक्टर प्लेट है उसके होल्स को ये जो पिंस हैं इनके साथ अलाइन करके कुछ इस तरीके से ड्रॉप कर देंगे। फिर लगाना है इस वाले बोल्ट को, ये 5 मिलीमीटर का एलन बोल्ट है और इसके ऊपर मैं बिल्कुल थोड़ा सा थ्रेड लॉकर यूज़ करने वाला हूँ। और इस वाले बोल्ट को भी वन के जी एम के ऊपर ही टॉक करना है। उसके बाद बारी आती है जो गियर स्टार है उसकी स्टॉपर प्लेट को लगाने की। तो सबसे पहले जो spring है उसको लगाएंगे और spring को लगाने की डायरेक्शन कुछ इस तरीके से होने वाली है कि इसका जो एक कट वाला सेक्शन है ये ऊपर की साइड रहेगा और ये जो प्लेन सेक्शन है जो कि एक पिन की तरह बाहर निकला हुआ है ये नीचे की साइड रहेगा। और जो spring है उसको कुछ इस तरीके से प्लेस करना है। उसके बाद ये वाला वॉशर लगेगा जिसके अंदर थोड़ा सा उभरा हुआ सेक्शन है, इसको यहाँ पर कुछ इस तरीके से ड्रॉप करेंगे। और ये लगाने से पहले एक चीज़ ज़रूर आप मेक श्योर कर लें कि ये जो स्टड है ये स्टड प्रॉपर्ली टाइट होना चाहिए। अगर ये लूज़ होगा तो फिर स्टॉपर प्लेट है वो ओवर द टाइम वाइब्रेशंस की वजह से निकल सकती है और कुछ और ज़्यादा कैटास्ट्रॉफिक डैमेज हो सकता है इंजन को। और उसके बाद जो स्टॉपर प्लेट है वो खुद लगेगी, तो इसको कुछ इस तरीके से डायरेक्ट करके लगाना है कि इसका जो ये वाला कर्व है, ये कर्व जो हमारी गियर सेलेक्टर की प्लेट है उसकी साइड होना चाहिए। और फिर इसको थोड़ा सा पुश करके जो गियर सेलेक्टर है उसके अंदर जो स्लॉट्स बने हुए हैं उनके अंदर किसी भी एक स्लॉट में ड्रॉप करना है। थोड़ा सा सेलेक्टर है उसको रोटेट कर दें जिससे कि ये स्लॉट में प्रॉपरली फिट हो जाए। अभी लगेगा एक प्लेन वॉशर, थोड़ा सा लॉक टाइट, और उसके बाद इसका 10 मिलीमीटर का नट है उसको टाइट कर देंगे। और इसकी टॉर्क वैल्यू भी सेम है वन के जी एम। और अभी बारी आती है जो गियर्स हैं उनको चेक करने की। तो इस स्टेप के बाद जब हम गियर्स को चेक करते हैं, मेरे अकॉर्डिंग वो सबसे बेस्ट तरीका होता है जो गियर्स हैं उनको चेक करने का। तो ये इनपुट शाफ्ट है, इसको हम रोटेट करेंगे और उसके बाद जो गियर सेलेक्टर है इसका जो बोल्ट है उसमें हम एक एलन सॉकेट को लगा करके इसके जो गियर्स हैं उनको सेलेक्ट करने की कोशिश करेंगे और देखेंगे कि सारे गियर्स हैं वो प्रॉपर्ली सेलेक्ट हो रहे हैं क्या। यहाँ पर सिलेक्शन के टाइम थोड़ा सा अनइवननेस, थोड़ी सी रफनेस आपको फील होगी। वो इसलिए है क्योंकि ना तो हम इनपुट शाफ्ट को उतनी स्पीड से घुमा सकते हैं जितनी स्पीड से ये आइडल आरपीएम पर भी घूमती है, और ना ही जो इंजन है वो प्रॉपर्ली लुब्रिकेटेड है। तो उन दो चीज़ों को माइंड में रख के हमें थोड़ा अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे ही जज करना पड़ेगा कि जो गियर्स हैं वो प्रॉपर्ली हमने लगाए हैं या उनमें कोई प्रॉब्लम है। तो ये न्यूट्रल है और उसका चेक करने का तरीका सिंपल सा है, आप इनपुट शाफ्ट है उसको रोटेट कीजिए और उसके बाद आप जो आउटपुट शाफ्ट है उसको होल्ड कर लीजिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि इनपुट शाफ्ट है वो घूम रही है और आउटपुट शाफ्ट है उसको जब मैं रोक लेता हूँ तो वो रुक जाती है। That means कि बाइक है वो न्यूट्रल गियर में है। ये फर्स्ट गियर हो गया। अभी जब हम आउटपुट शाफ्ट को रोकने की कोशिश करेंगे तो हम उसको नहीं रोक पाएंगे। उसके बाद सेकंड, फिर थर्ड, उसके बाद फोर्थ, और फिर लास्ट में फिफ्थ। और ये जो आपने अनइवननेस देखी शिफ्टिंग के टाइम पे, वो उन्हीं रीजंस की वजह से है जो मैंने पहले बताए। अब एक बार डाउन शिफ्टिंग और करके देख लेते हैं। So this is fifth, fourth, third, second, first, neutral. और अब मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ, जो कि होने वाली है हमारी गियर शाफ्ट है उसकी इंस्टॉलेशन। तो गियर शाफ्ट है वो इसमें नहीं यूज़ कर रहा हूँ मैं, because previously जब इसको हमने डिसमेंटल किया था तब मैंने आप लोगों को वो बताया भी था। तो अभी इसको करते हैं अनबॉक्स। और इस पर्टिकुलर बाइक की जो गियर शाफ्ट है वो काफ़ी सिंपल है। इसमें एक spring यहाँ पर लगी हुई है इस वाले मैकेनिज्म में, और एक जो spring है वो यहाँ पर लगी हुई है, और उसकी जो प्लेसमेंट है वो I think आप देख सकते हैं, जस्ट इन केस आपने रिमूव कर ली हो तो। उसके बाद इसका जो ये वाला पोर्शन है इसको लुब्रिकेट करना है, और उसके बाद यहाँ पर आप एक होल है वो देख सकते हैं, इसके अंदर इसको इंसर्ट करेंगे कुछ इस तरीके से, और एक बार के लिए हम यहीं पर होल्ड रखेंगे। और अभी जो गियर शाफ्ट है उसको प्रॉपरली इंस्टॉल करने के लिए हमें सबसे पहले जो स्टॉपर प्लेट है उसको एक बार नीचे की तरफ करना पड़ेगा, और फिर इसका जो ये वाला लीवर है इसको नीचे की साइड करके हम ऑल the way यहाँ तक पुश कर देंगे। इस पर्टिकुलर बाइक में जो गियर की सेलेक्टर प्लेट है उसमें यहाँ पर जो स्टॉपर प्लेट का जो रोलर है वो लगता है, और जो गियर शाफ्ट का लीवर है वो नीचे की साइड लगेगा जहाँ पर हमने वो चार पिंस लगाई थी। वैसे आप लोग ये भी बोल सकते हैं कि गियर शाफ्ट है वो पहले इंस्टॉल करनी चाहिए थी, because ये स्टॉपर प्लेट है ये प्रॉब्लम कर रही है, तो फिर हम गियर से उनको चेक नहीं कर पाते, ऐसा इसलिए किया था। वैसे यहाँ से अलाइन करते टाइम यहाँ पर भी अलाइनमेंट काफ़ी ज़रूरी है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये दो स्प्रिंग्स निकली हुई थी जो कि मैं थोड़ी देर पहले दिखाया था, उनको यहाँ पर ये एक स्टड बना हुआ है उसके साथ इनको प्रॉपर्ली अलाइन करके और फिर पुश करना है इसको। और वैसे ये भी टाइट है या नहीं वो भी आपको चेक करना है इंस्टॉल करने से पहले। और अब नेक्स्ट स्टेप की तरफ मूव ऑन करते हैं। अब बारी है ऑयल पंप है उसको इंस्टॉल करने की। तो सबसे पहले इसकी दो डाउल्स हैं, उनको इनकी जो पोजीशंस हैं वहाँ पर लगाएंगे, एक यहाँ पर एक यहाँ पर। उसके बाद इसका गैस्केट है उसको लगाना है। तो गैस्केट में दो होल्स बड़े साइज़ के मिलेंगे because वो डाउल्स के लिए हैं, तो उनको अलाइन करके जो गैस्केट है उसको प्लेस कर दें। फिर बारी आती है जो ऑयल पंप है उसको लगाने की। तो ऑयल पंप भी इस बाइक में रिप्लेस हो रहा है, लेकिन ऑयल पंप उसको लगाने से पहले मैं एक चीज़ है वो थोड़ी सी क्लेरिफाई करता हूँ। बेसिकली ऑयल पंप का जो ये वाला सेक्शन है जिसको ऑयल पंप का रोटर भी बोलते हैं, इसमें एक साइड पर आपको मार्किंग्स दिखेंगी, बेसिकली दो छोटे छोटे डॉट्स बने हुए हैं। तो जब हम ऑयल पंप को इस तरीके से होल्ड रखें तब ये डॉट्स हैं ये ऑयल पंप के अंदर की साइड लगाने हैं कुछ इस तरीके से। उसके बाद इसका जो होल है उसको अलाइन करके जो इसकी गियर है उसको लगाना है। और गियर में इस साइड आपको एक फ्लैट पोर्शन दिखेगा जिसको जो छोटी साइज वाला रोटर है उसके साथ अलाइन करना है, और उसके बाद इसको आप स्लॉट कर सकते हैं। और अभी इसके अंदर थोड़ा सा ऑयल है वो लगा देते हैं। और उसके बाद इसको कुछ इस तरीके से होल्ड करके इसके जो होल्स हैं जिनके अंदर डाउल्स लगेंगी उनका जो डायमीटर है वो थोड़ा बड़ा होगा, उनको डाउल्स के साथ मैच करके प्लेस करना है।
और अभी हमें स्क्रूज़ लगाने हैं, तो स्क्रूज़ लगाने के लिए एक बार जो ये गियर है इसको पुल आउट करना पड़ेगा। उसके बाद तीन फ्लिप साइड के स्क्रूज़ हैं इस साइज़ के, तीनों सेम साइज़ के हैं ये। इनको इनके जो होल्स हैं उनमें लगा करके टाइट करना है 0.5 से 0.7 के जी एम के ऊपर। और अभी जो गियर है उसको अलाइन करके इंस्टॉल कर देते हैं। अब बारी आती है टाइमिंग चेन की गाइड एक साइड की, उसको इंस्टॉल करने की, ये वाली। तो गाइड को कुछ इस तरीके से लगाना है कि इसका जो ये कर्व बन रहा है ये बाहर की साइड हो, इस तरीके से नहीं। तो सबसे पहले इसको जिस साइड से टाइमिंग चेन निकलेगी उस साइड से इंसर्ट करके यहाँ पर अलाइन करना है। उसके बाद इसका एक बोल्ट है 5 मिलीमीटर का एलन बोल्ट, उसको लगाएंगे और उसके ऊपर थोड़ा सा थ्रेड लॉकर यूज़ करेंगे। और इसके बाद लगाएंगे वुडरफ की यहाँ पर कुछ इस तरीके से। अब बारी है जो प्राइमरी गियर है उसको इंस्टॉल करने की। तो प्राइमरी गियर में ज़्यादातर लोग इस पर्टिकुलर बाइक के केस में मैं बता रहा हूँ, इसको सिंगल डायरेक्शनल बोलते हैं, ये बाई डायरेक्शनल नहीं है। ऐसा मैंने काफ़ी मैकेनिक से पूछा तो उन्होंने यही बताया कि अगर आप इसको उल्टा लगा देंगे तो फिर यहाँ पर जो साउंड आती है, प्राइमरी गियर की साउंड जिसको बोलते हैं, वो बढ़ जाती है। वो इसलिए होता है because इसका वेयर एंड टेयर है वो एक साइड ज़्यादा हो जाता है, दूसरी साइड कम हो जाता है, और इसमें जो गियर है वो इसका ऑलमोस्ट पार्ट उसको कवर करती है, तो उसकी वजह से प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन इस सिचुएशन में ये जो गियर है ये कम्प्लीटली फाइन है, काफ़ी अच्छी कंडीशन में है, तो इसको हम इस डायरेक्शन से भी लगा सकते हैं और इस डायरेक्शन से भी लगा सकते हैं, डजेंट मैटर। और इसको इंसर्ट करते टाइम इसका जो ये स्लॉट है, इसको जो ये की हमने लगा रखी है इसके साथ अलाइन करना है और उसके बाद इसको सिंपली पुश कर देंगे। उसके बाद लगाना है इन दो वॉशर्स को। तो जो दोनों वॉशर्स हैं वो सेम साइज़ के हैं, लेकिन इनमें एक वॉशर वो प्लेन है और दूसरा वॉशर वो थोड़ा सा कर्व्ड है एक साइड से, जिसको बेलीवेल वॉशर भी बोलते हैं। तो सबसे पहले जो प्लेन वॉशर है उसको लगाएंगे और फिर ये वाला वॉशर जिस साइड से अंदर की साइड दबा हुआ है वो अंदर की साइड रखेंगे और जिस साइड से थोड़ा सा उठा हुआ है वो बाहर की साइड रखते हुए इसको कुछ इस तरीके से प्लेस करना है। और उसके बाद लगेगा इसका ये नट। अभी के लिए इसको हैंड टाइट करके ही छोड़ना है। उसके बाद बारी आती है जो टाइमिंग चेन है उसको इंस्टॉल करने की।
और इसको अभी इंस्टॉल करना इसलिए ज़रूरी है because जब हम क्लच हाउसिंग है उसको लगा देंगे तो उसके बाद हम इसको इंस्टॉल कर नहीं पाएंगे। तो इसको सबसे पहले इसका जो स्लॉट है जिसके अंदर से पास थ्रू होती है उससे इंसर्ट करना है। उसके बाद इसको एक साइड कुछ इस तरीके से ला करके इस तरीके से जो गियर्स हैं उनके बाहर से लेना है। और फिर crankshaft है उसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं तो इसका स्प्रोकेट है टाइमिंग चेन का, उसके अंदर जो टाइमिंग चेन है उसको हम कुछ इस तरीके से इंसर्ट कर देंगे और उसके बाद जो टाइमिंग चेन है उसको साइड में कुछ इस तरीके से छोड़ देंगे। फिर बारी है क्लच हाउसिंग लगाने की, लेकिन उसको लगाने से पहले इसका एक वॉशर लगेगा। ये वॉशर इस पूरी बाइक में सबसे ज़्यादा थिकनेस का है, तो इसको याद रखने का सबसे सिंपल तरीका यही है। और इसकी डायरेक्शन ऐसी भी है और ऐसी भी है, बेसिकली आप इसको कैसे भी लगा सकते हैं। तो सबसे पहले जो ये वॉशर है इसको लगाना है यहाँ पर। उसके बाद ये sleeve है ये लगेगी, और sleeve को ऑल the way लगाने से पहले थोड़ा सा लुब्रिकेट कर लें जो इनपुट शाफ्ट है उसको, और उसके बाद थोड़ा सा ऑयल है वो sleeve के ऊपर भी लगा दें। और जो sleeve है वो भी दोनों साइड से लग सकती है, एज सच इसमें कोई डायरेक्शन वाला मैटर नहीं है। और साथ ही साथ जो क्लच हाउसिंग है उसको लगाना है। तो क्लच हाउसिंग में ये वाला जो गियर है इसको यहाँ अलाइन करेंगे, और साथ ही साथ जो ऑयल पंप का जो गियर है इसको भी हमें थोड़ा सा अलाइन करना पड़ सकता है। ज़्यादा जोर से पुश मत कर देना, अदरवाइज ये प्लास्टिक का गियर है ये डैमेज हो जाएगा तो फिर ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। और इसको कुछ इस तरीके से इंसर्ट करना है, जो sleeve है उसके ऊपर बेसिकली इसको पुश करना है। पुश करते टाइम जो गियर्स हैं उनको अलाइन करना ना भूलें, साथ ही साथ जो ऑयल पंप है उसकी गियर को भी अलाइन करना ना भूलें। और जब आप सारी चीज़ें प्रॉपरली अलाइन कर देंगे तो ये काफ़ी ईजिली अपनी जगह है वहाँ पर जा कर के स्लॉटेड हो जाएगा। ऑलराइट, तो अब बारी आती है जो इसका क्लच पैक है उसको असेंबल करने की। तो इस पर्टिकुलर बाइक में सारी चीज़ें वो रिप्लेस होने वाली हैं, इसकी फ्रिक्शन प्लेट्स, प्रेशर प्लेट्स, जो क्लच का हब है वो, और क्लच का जो व्हील है वो। तो सबसे पहले इनको मैं अनबॉक्स करके रख लेता हूँ और उसके बाद वन बाई वन जो चीज़ जहाँ लगनी है वो मैं आपको बताते जाता हूँ और साथ ही साथ असेंबल करते जाता हूँ। तो सबसे पहले इसका जो हब है उसको लेंगे और उसमें सबसे पहले एक फ्रिक्शन प्लेट है उसको लगाएंगे। अब because ये फ्रिक्शन प्लेट्स हैं ये न्यू हैं और thanks to Bajaj ये प्री लुब्रिकेटेड हैं, तो इनको लुब्रिकेट करने की ज़रूरत नहीं है, तो इसलिए मैं इनको एज it is लगा रहा हूँ। लेकिन अगर आप पुरानी फ्रिक्शन प्लेट्स यूज़ कर रहे हैं तो फिर आपको उनको लुब्रिकेट करना पड़ेगा। और इनको लगाने का तरीका सिंपल है। फिलहाल जो हब है उसको मैंने इस तरीके से पकड़ रखा है, उसके अकॉर्डिंगली मैं सारी चीज़ें बता रहा हूँ। इसमें एक साइड कुछ मार्किंग्स और कुछ लेटर्स वगैरह लिखे हुए हैं, जैसे कि इसमें S one, E T L ये सब लिखा हुआ है। तो जिस साइड ये सब लिखा हुआ है वो साइड नीचे की साइड रखेंगे कुछ इस तरीके से। उसके बाद बारी आती है जो प्रेशर प्लेट है उसको लगाने की। तो प्रेशर प्लेट में जो साइड आपको फील करने पर थोड़ी शार्प या थोड़ी रफ फील होती है और एक साइड है वो थोड़ी स्मूथ फील होती है। जो साइड स्मूथ फील हो रही है वो नीचे की साइड रखेंगे और जो साइड शार्प फील हो रही है उसको ऊपर की साइड रखेंगे और इसको कुछ इस तरीके से लगा देंगे। इसी तरीके से बाकी की जो फ्रिक्शन प्लेट्स और प्रेशर प्लेट्स हैं उनको लगाना है। एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं, मैंने जो हब है उसको इस तरीके से होल्ड कर रखा है, उसके हिसाब से मैंने इनकी डायरेक्शन बताई है। अब ये इस तरीके से हो जाएगा तब जो डायरेक्शन है वो कैसी होगी वो आप खुद समझ सकते हैं। उसके बाद फिर से एक फ्रिक्शन प्लेट लगाएंगे फिर से एक प्रेशर प्लेट, और इसी तरीके से इन सबको असेंबल करना है। तो वो मैं जल्दी से कर लेता हूँ। उसके बाद ये इसका क्लच व्हील वाला जो पार्ट है, इसमें छः ये पोर्शंस हैं, इनको इन होल्स के साथ अलाइन करके कुछ इस तरीके से सिंपली प्लेस करना है। और ये हमारा क्लच पैक हो गया रेडी। उसके बाद लगेगा यहाँ पर एक वॉशर। फिर जो क्लच पैक है उसमें जो क्लच व्हील है उसमें कुछ ग्रूव्स बने हुए हैं, इनको हमारी जो इनपुट शाफ्ट है उसके ग्रूव्स के साथ अलाइन करना है। और जो फ्रिक्शन प्लेट्स हैं उनमें ये वाले जो पोर्शन है इन सबको एक जगह पर एक बार के लिए कलेक्ट कर लेते हैं। इनको इस तरीके से नहीं रखना है, इनको एक जगह पर रखना है। और उसके बाद ये वाले जो सेक्शंस हैं इनको इनके साथ अलाइन करना है। वैसे एक या दो फ्रिक्शन प्लेट्स हैं उनको यहाँ पर भी रखेंगे, लेकिन एक बार के लिए इन सबको एक जगह अलाइन करके कुछ इस तरीके से प्लेस करते हैं। और उसके बाद एक फ्रिक्शन प्लेट है उसको उठा करके थोड़ा सा रोटेट करेंगे और ये वाला जो स्लॉट है इसमें रख देंगे। इसको फिर से पुश कर देते हैं। उसके बाद इसके वॉशर और नट्स लगाने हैं। तो सबसे पहले एक प्लेन वॉशर लगेगा, फिर जो बेलीवेल वॉशर है उसका जो उभरा हुआ सेक्शन है उसको बाहर की साइड रखते हुए कुछ इस तरीके से प्लेस करेंगे। और फिर जो नट है उसको लगाना है। और ये वाला जो नट है ये एंटी क्लॉकवाइज टाइट होगा और क्लॉकवाइज लूज होगा। तो इसको एंटी क्लॉकवाइज टर्न करते हैं, जितना हम हैंड टाइट कर सकते हैं उतना हैंड टाइट करते हैं इसको। उसके बाद इसका जो क्लच पैक है उसको होल्ड करने के लिए एक स्पेशल टूल आता है, सिक्स होल्स का क्लच होल्डर है बेसिकली ये। इसको इसके जो होल्स हैं उनके साथ अलाइन करेंगे। उसके बाद इसका जो नट है उसको टाइट करने के लिए ये एक टूल आता है, इसको क्राउन रेंच बोलते हैं, स्पेशल नट रिमूवर या फिर और भी काफ़ी सारे नाम होंगे इसके। तो इसको यूज़ करके हम ये जो नट है इसको टॉर्क करेंगे और इसके टॉर्क फिगर्स होने वाले हैं फाइव के जी एम से five point five K G M तक। तो मैं फाइव के जी एम को ही यूज़ कर रहा हूँ और because ये एंटी क्लॉकवाइज टाइट होगा तो इसको उसी डायरेक्शन में टाइट कर रहा हूँ। And that's it. और अब इस नट को टाइट किया है तो साथ ही साथ इस वाले नट को भी टाइट कर लेते हैं। तो इसको टाइट करने के लिए एक 19 मिलीमीटर का सॉकेट लगेगा और इसको क्लॉकवाइज टाइट करना है। और टॉर्क इसका भी सेम होने वाला है फाइव के जी एम से five point five K G M तक। लेकिन इसको होल्ड करने के लिए जो गियर लगती है उसके लिए हमें जो ऑयल पंप की प्लास्टिक वाली गियर है उसको एक बार फिर से रिमूव करना पड़ेगा। और फिर जो गियर है उसको यहाँ पर लगा करके इसको टॉर्क करना है। और मेरे पास दो टूल्स हैं गियर्स को लॉक करने के लिए और यहाँ पर दोनों ही काम नहीं कर रहे हैं। और जहाँ पर कुछ काम नहीं करता वहाँ पर फ्लैट हेड Screwdriver तो काम करता ही है। तो एक बार इसको स्टक करके ये जो नट है इसको टॉक कर लेते हैं।
और अभी ये वाली जो गियर है इसको एक बार फिर से इंस्टॉल कर देते हैं। अब बारी आती है क्लच स्प्रिंग्स, उसकी होल्डर प्लेट और उसके बोल्ट्स हैं उसको लगाने की। तो सबसे पहले छः क्लच स्प्रिंग्स हैं इसमें, जो कि इसकी इंजन कैपेसिटी के हिसाब से बहुत ज़्यादा ओवरकिल है। क्या पता अब ये फ्रिक्शन मटेरियल ख़राब है इनकी फ्रिक्शन प्लेट्स का, या फिर इन्होंने क्लच लीवर है उसको हार्ड करने के लिए ऐसा कर रखा है, बट जो भी है इनकी कोई डायरेक्शन नहीं है, इनको आप किसी भी डायरेक्शन से लगा सकते हैं। उसके बाद जो प्लेट है उसमें दो साइड्स हैं, इनमें एक साइड काफ़ी ज़्यादा बिजी दिख रही है आपको और दूसरी साइड है वो प्लेन है। और एक चीज़ और है इसको चेक करने की, वो ये कि आप जब इसमें bearing लगाएंगे तो वो इस साइड से लगेगा, इस साइड से वो नहीं लग पाएगा। तो जिस साइड से bearing इंस्टॉल नहीं हो सकता है वो साइड अंदर की साइड रखते हुए हमें इनको कुछ इस तरीके से एक बार प्लेस करना है टेम्परेरीली। और फिर इसके छः बोल्ट्स हैं एट मिलीमीटर के, इनको वन बाई वन इंस्टॉल करना है। उसके बाद एट मिलीमीटर के सॉकेट या फिर हैंडल टी की हेल्प से ये जो बोल्ट्स हैं सारे, इनको क्रिस क्रॉस पैटर्न में ग्रेजुअली टाइट करना है। इनमें से किसी भी एक बोल्ट को ज़्यादा टाइट ना करें, अदरवाइज सारा जो स्प्रिंग्स का लोड है उनमें से मोस्ट ऑफ it एक ही बोल्ट के ऊपर आ जाएगा और फिर ये जो प्लेट है टूट जाएगी। तो इसलिए इनको क्रिस क्रॉस पैटर्न में टाइट करना काफ़ी ज़्यादा नेसेसरी है। वैसे एक जेन्युइन ओपिनियन है, यहाँ पर ये जो एट मिलीमीटर के बोल्ट्स लगाए हैं हमने, इनके नीचे अगर एक वॉशर टाइप कुछ लगा देते तो जो एल्यूमिनियम है वो इस तरीके से स्क्रेप नहीं होता। अभी मैं इनको टाइट कर रहा हूँ तो जो बोल्ट्स हैं उनके जो कॉर्नर्स हैं वो जो प्लेट का एल्यूमिनियम वाला पार्ट है उसको डैमेज कर रहा है। और जब सारे बोल्ट्स हैं वो बॉटम आउट हो जाएं तब उसके बाद आप इनको वन एट्थ टर्न है वो और रोटेट कर दें उसके बाद, एंड that's it. वैसे इनका टॉर्क स्पेक है वो पॉइंट फाइव से पॉइंट सेवन के जी एम है, बट इनके लिए उसकी ज़रूरत नहीं है because ये बॉटम आउट होने के बाद आप अगर इनको वन एट टर्न है वो रोटेट कर देते हैं तो that should be sufficient. अब नेक्स्ट स्टेप के तौर पे यहाँ पर जो क्लच रिलीज bearing है वो लगेगा और इसमें जिस साइड इसके नंबर्स वगैरह लिखे हैं वो ऊपर की साइड रखने हैं। वैसे वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट फिर भी रख लेते हैं ऐसे, और इसको जस्ट सिंपली पुश करना है एंड that's it. अब बारी आती है जो kick शाफ्ट है उसको इंस्टॉल करने की, लेकिन इंस्टॉलेशन से पहले जो kick शाफ्ट है उसके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। तो इसको मैंने थोड़ा सा पार्शियली डिसमेंटल कर रखा है।
ब्रीफली एक्सप्लेन कर रहा हूँ। सबसे पहले यहाँ पर एक सर्क्लिप लगती है, लगाने के लिए स्लॉट है। उसके बाद एक ये सर्क्लिप है, इसको लगाने के लिए स्लॉट यहाँ पर है। एक spring है, उसके बाद में ये kick की शाफ्ट है जो कि इसको होल्ड करके रखती है। kick शाफ्ट को बेसिकली जो गियर्स हैं उनसे थोड़ा सा डिसएंगेज रखने के लिए, because ये वाला जो गियर है ये फ्रीली मूव करता है। यहाँ पर एक वॉशर है जैसे कि आप देख सकते हैं। उसके बाद ये वाला गियर है, इसकी डायरेक्शन, ये जो kick शाफ्ट को होल्ड करके रखने वाला जो गियर है इसमें ये वाले जो टीथ्स हैं ये अलाइन होते हैं, तो इसकी डायरेक्शन इस साइड है। और उसके बाद यहाँ पर एक और वॉशर है और एक और सर्क्लिप है, और सर्क्लिप का स्लॉट है वो यहाँ पर है। तो इसको मैं अभी असेंबल कर लेता हूँ फिर से। सबसे पहले जो वॉशर है उसको उसकी प्लेस पर रख देते हैं, फिर जो सर्क्लिप्स हैं उनको वापस लगाना है। उसके बाद ये वाली spring है, इसको पुश करके रखेंगे और यहाँ पर जो ये सेकंड वाली सर्क्लिप है इसको इसका जो स्लॉट है उसके अंदर लगा देंगे। और ये वाली जो सर्क्लिप है इसको मैंने हटाया नहीं था। अब ये दो वॉशर्स हैं जो कि kick शाफ्ट है उसके अंदर इंस्टॉल होते हैं। तो ये वाला जो वॉशर है ये हम बाद में लगाएंगे, इसको एक बार मैं साइड में रख रहा हूँ। जो छोटी साइज़ का वॉशर है वो इसमें इस तरफ लगता है कुछ इस तरीके से। और अभी जो kick शाफ्ट है उसमें ये जो कट बना हुआ है, इस वाले कट को जो spring है उसमें एक पिन टाइप सेक्शन बना हुआ है, उसके अंदर इसको स्लॉट करना है। और उसमें स्लॉट करते टाइम ये वाला जो सेक्शन है इस वाली गियर का, इसको कुछ इस तरीके से रखना है, मतलब बेसिकली ये इस साइड रहना चाहिए। और साथ ही साथ ये वाला जो गियर है इसको यहाँ पर आपको एक गियर दिख रहा होगा, उसके साथ इसके जो टीथ्स हैं उनको अलाइन करना है। अब इसको फिर से थोड़ा सा ऊपर उठाएंगे इतना कि ये जो गियर है उससे डिसएंगेज हो जाए, लेकिन जो spring है उसके अंदर इसका जो स्लॉट है वो लगा रहे। और उसके बाद इसका ये वाला जो लीवर है इसको होल्ड रखते हुए दूसरी साइड पुश करते जाएंगे। वैसे ये जो स्टेप है ये आप कुछ इस तरीके से भी कर सकते हैं। जो हमारा kick लीवर है उसको इसका जो स्लॉट है उसके अंदर लगा करके इसको ट्विस्ट करना है। और जब ये वाला सेक्शन है ये यहाँ पर आ जाए कुछ इस तरीके से, तब इसको पुश कर देंगे। और एक बार फिर से अगर गियर्स हैं वो मिसअलाइन हो गए हैं तो उनको अलाइन कर लेंगे। और एक बार फिर से एक्सप्लेन कर देता हूँ, ये वाला जो पोर्शन है ये यहाँ पर कुछ इस तरीके से स्लॉट होना चाहिए। बेसिकली उस साइड से हम इसको लेकर के आएंगे, फिर पुश करेंगे तो ये यहाँ पर स्लॉट हो जाएगा। और जब हम kick एक्टिवेट करेंगे तो ये कुछ इस तरीके से जाएगा, और जैसे ही हम kick को फिर से रिलीज़ करेंगे तो ये वापस इसका जो स्लॉट है वहाँ पर आकर के लॉक हो जाएगा। और kick शाफ्ट को हमने प्रॉपर्ली लगाया है या नहीं उसको चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले जो टाइमिंग चेन है उसको होल्ड करके जो क्लच हाउसिंग है उसको मैं टर्न कर रहा हूँ, और कोई भी इस साइड से आवाज़ है वो नहीं आ रही है। आपको एक साउंड है वो आ रही होगी, वो कनेक्टिंग रोड की है because ये फ्री मूव कर रही है अभी।
उसके अलावा इस साइड से कोई भी साउंड नहीं आ रही है। तो एक तरीका तो ये इसको चेक करने का, और सेकंड मेथड ये है कि जो kick लीवर है उसको एक बार स्लॉट करके जो kick है उसको ऑपरेट करके देखेंगे। तो जब kick लीवर है वो नीचे की तरफ जा रहा है तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि क्लच हाउसिंग वगैरह है वो सब रोटेट हो रहा है। That means कि जो kick है वो फंक्शन कर रही है। और जैसे ही हम जो kick लीवर है उसको रिलीज़ करते हैं तो उसके बाद ये ऑटोमेटिकली इसका जो स्लॉट है वहाँ पर आकर के फिट हो जाता है और उसके बाद सारे जो कंपोनेंट्स हैं वो फ्रीली मूव करने लग जाते हैं। तो अभी जो kick लीवर है उसको मैं रिमूव कर लेता हूँ। और अभी एक ये वाला जो वॉशर था इसको यहाँ पर लगाना है। अब जो ऑयल प्लंजर है उसको लगाना है। तो इसमें भी सेम वही जो स्लॉट है उसको जो crankshaft के अंदर हमने पिन लगाई थी उसके साथ अलाइन करना है। और इसमें काफ़ी ज़्यादा स्पेस दे रखी है तो ये अलाइन भी काफ़ी इजीली हो जाएगा। बेसिकली आपको इसको यहाँ पर ड्रॉप करना है कुछ इस तरीके से, और उसके बाद इसको थोड़ा सा ट्विस्ट कर दें और ये अपनी जो पोजीशन है वहाँ पर अलाइन हो चुका है। और इसका जो फंक्शन है वो प्रॉपरली वर्क कर रहा है यानी उसको चेक करने के लिए आप इसको थोड़ा सा पुश करके देख लें। तो जैसे कि हम इसको पुश कर रहे हैं तो इसका जो मूवमेंट है वो spring का जो मूवमेंट होता है उसके अकॉर्डिंग है। That means कि इसकी जो इंस्टॉलेशन है वो प्रॉपर हो गई है। उसके बाद दो लोकेटिंग डाउल्स हैं उनको लगाएंगे, एक लगेगी यहाँ पर और जो सेकंड वन है वो यहाँ पर लग जाएगी। उसके बाद बारी आती है आर एच कवर का जो गैस्केट है उसको लगाने की। तो ये कुछ इस तरीके से प्लेस होगा और अभी लगाना है आर एच कवर। उसके बाद यहाँ पर एक ऑयल विंडो लगती है, तो इसको मैंने रिमूव नहीं किया because इसमें कोई इश्यू है नहीं, लेकिन इसकी ये वाली जो सर्कलिप है इसको ज़रूर निकाला था यहाँ से थोड़ा प्रॉपरली क्लीन करने के लिए। तो इसको किसी भी डायरेक्शन से कुछ इस तरीके से लगाना है। और ये ऑयल विंडो अगर आप रिप्लेस करने वाले हैं तो इसको आप बिल्कुल उसी तरीके से लगा सकते हैं जैसे मैं ये ऑयल सील यहाँ पर आपको लगा करके दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले जो ऑयल सील है उसका जो आउटर लिप है उसको थोड़ा सा ऑयल की हेल्प से लुब्रिकेट करना है और उसके बाद जिस स्लॉट में इसको लगाना है वहाँ पर इसको रख के पुश करना है। और ऑयल सील की डायरेक्शन है वो काफ़ी सिंपल है, जो क्लोज फेस होता है वो ऊपर की साइड रहता है मोस्ट ऑफ द केसेस में, और जिस साइड इस टाइप की spring लगी रहती है वो हिस्सा अंदर की तरफ रहता है। इस इंजन में जितनी भी ऑयल सील्स लगने वाली हैं उनके लिए ये मेथड है। अगर आपको इस तरीके से ऑयल सील है वो लगते हुए देखना है तो फिर आप KTM Duke 390 की जो रीबिल्ड सीरीज़ है उसका पार्ट वन देख सकते हैं, आई बटन में उसका लिंक मिल जाएगा। और अभी ये वाली जो ऑयल सील है इसको पुश कर देते हैं। और वैसे इसको आइडेंटिफाई करने का एक और तरीका है, जिस साइड ऑयल सील की मैन्युफैक्चरिंग कंपनी और उसके कुछ सीरियल नंबर्स वगैरह लिखे रहते हैं वो साइड बाहर की तरफ रखनी होती है। और ऑयल सील है वो इंस्टॉल हो चुकी है। अब बारी है यहाँ पर जो ऑयल सील लगती है उसको लगाने की, तो इसका मेथड भी सेम है। उसके बाद यहाँ पर कुछ इस टाइप का वॉशर लगेगा, वैसे ये भी बाई डायरेक्शनल है। फिर ये वाली spring लगेगी, इसमें जो साइड ज़्यादा बाहर निकली हुई है वो कुछ इस तरीके से नीचे की साइड रखते हुए प्लेस करनी है। और फिर लगेगा जो क्लच का लीवर है वो, और इसको कुछ इस तरीके से इंसर्ट करना है। और इसका जो ये वाला पोर्शन है इसको लुब्रिकेट ज़रूर कर लें। और ये जो spring है इसमें ये वाला सेक्शन यहाँ पर कुछ इस तरीके से लगता है और जो लीवर है वो कुछ इस तरीके से ऑपरेट करता है। उसके बाद जो क्लच रिलीज शाफ्ट हमने लगाई है उसका एक छोटा पार्ट लगता है, उसके अंदर यहाँ पर एक ओरिंग लगती है। तो इस वाली ओरिंग को लुब्रिकेट करने के बाद हमें यहाँ पर जो सेक्शन बना हुआ है ओरिंग को लगाने के लिए उसमें लगाना है। और उसके बाद जिस साइड हमने ओरिंग लगाई है उस पोर्शन को मेक श्योर ये लुब्रिकेटेड प्रॉपरली होना चाहिए। और ये जो bearing है इसके अंदर ये वाला जो स्लॉट है उसके अंदर कुछ इस तरीके से प्लेस करके पुश करना है। और फाइनली हम जो आर एच कवर है उसको प्लेस कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले इसमें जितनी भी ऑयल लाइंस हैं उनको आप make sure properly blow out कर लें कंप्रेस एयर की हेल्प से। और वैसे ये चीज़ मैंने मेरे ख्याल से पहले नहीं बताई है, तो इंजन के अंदर भी काफ़ी सारी ऑयल लाइंस आती हैं, उनको भी आप क्लीनिंग करते टाइम अच्छे से कंप्रेस एयर से ब्लो आउट कर लें जिससे कि वो ब्लॉक ना हो। और अब ये जो आर एच कवर है इसमें ये जो क्लच रिलीज शाफ्ट है इसका जो एंगल है वो इस तरीके से या फिर इस तरीके से रखने की बजाय बिल्कुल पैरेलल रख लें, जिससे कि जो क्लच रिलीज शाफ्ट है उसका ये वाला पोर्शन है इसको इस वाले पार्ट के साथ अलाइन होने में प्रॉब्लम ना हो। और साथ ही साथ जो डाउल्स हैं उनके साथ जो आर एच कवर है उसको अलाइन कर लें। और जब अलाइनमेंट है वो प्रॉपरली होगा तब जो आर एच कवर है वो काफ़ी ईजिली इंस्टॉल हो जाएगा। उसके बाद आर एच कवर है उसको हल्के हाथ से होल्ड करते हुए जो क्लच रिलीज शाफ्ट है उसको एक बार एक्टिवेट करके देखें। अगर आर एच कवर ऊपर की साइड उठने लग जाए हल्का हल्का, that means कि जो रिलीज शाफ्ट का जो छोटे वाला पार्ट था वो प्रॉपरली इंसर्ट हो गया है। Because हम इतना फोर्स अप्लाई नहीं कर सकते हाथ से कि हम जो क्लच प्लेट्स हैं उनको प्रेस कर पाएँ। और वैसे भी बजाज ने छः स्प्रिंग्स इसीलिए तो लगाई हैं। उसके बाद इन दो होल्स के साथ ये जो ब्रैकेट है जो कि क्लच की जो वायर है उसको होल्ड रखेगा, उसको यहाँ पर प्लेस करना है। उसके बाद ये एट बोल्ट्स हैं जो कि सारे सेम साइज़ के हैं, तो एक बार इनमें से दो बोल्ट हैं वो मैं यहाँ पर लगा रहा हूँ। और अभी इन बोल्ट्स की जो डिज़ाइन है वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। बेसिकली ये उसी डिज़ाइन के बोल्ट्स हैं जो कि हमने क्रैंककेस में लगाए थे। तो ये जो इसका वॉशर वाला सेक्शन है ये नॉर्मल बोल्ट से थोड़ा ज़्यादा है और ये सारे के सारे आठ बोल्ट्स हैं वो हमें इसी टाइप के सेम साइज़ के यूज़ करने हैं और इनको इनके जो स्लॉट्स हैं उनके अंदर प्लेस कर देते हैं। अब इन सारे बोल्ट्स को क्रिस क्रॉस पैटर्न में एक बार हैंड टाइट कर लेते हैं। और हैंड टाइट करने के बाद इन सारे बोल्ट्स को क्रिस क्रॉस पैटर्न में ही वन के जी एम के ऊपर टॉर्क करना है।
अब बारी है यहाँ पर जो ऑयल फिल्टर है उसको लगाने की। तो ये तो ऑब्वियस सी बात है, रिप्लेसेबल आइटम है ही। तो जो ऑयल फिल्टर है उसको लगाना काफ़ी सिंपल है। इसमें जो spring वाली साइड है वो ऊपर की साइड रहेगी और इस साइड आपको एक ऑयल सील या ओरिंग टाइप सेक्शन दिखेगा जो कि यहाँ पर इस वाले सेक्शन में हमें स्लॉट करना है। तो इसको कुछ इस तरीके से लगाना है। अब बारी आती है इसकी कैप है उसको लगाने की, और कैप को लगाने से पहले इसकी जो ओरिंग है उसको लगाना है, जो कि मैं अगेन रिप्लेस कर रहा हूँ। सबसे पहले जो ओरिंग है उसको इसके लिए जो स्लॉट बना हुआ है उसके अंदर प्लेस करेंगे। उसके बाद जो ओरिंग है उसको थोड़ा सा लुब्रिकेट करना है। उसके बाद इसके जो तीन होल्स हैं उनको इन तीन होल्स के साथ अलाइन करना है। साथ ही साथ ये वाली जो spring है वो ये जो चार सेक्शंस बने हुए हैं इनके बीच में रहने वाली है, तो मेक श्योर आप उसको भी अलाइन करें। और उसके बाद जो ये तीनों होल्स हैं इनको अलाइन करें। यहाँ पर एक मार्क बना हुआ है, तो मेक श्योर आप ये जो मार्क है इसको नीचे की साइड रखें। वैसे इसको नीचे की साइड रख रहे हैं तभी ये होल्स हैं वो अलाइन हो रहे हैं। और उसके बाद ये वाला जो कवर है इसको कुछ इस तरीके से होल्ड रखते हुए इसके ये तीन एट मिलीमीटर के बोल्ट्स हैं जो कि सेम साइज़ के हैं, तो इन तीनों को इनके जो होल्स हैं उनके ऊपर रख के टाइट करना है। और इनको टाइट करते टाइम आप एक चीज़ ज़रूर माइंड में रखें कि जो ओरिंग हमने लगाई है वो डैमेज ना हो जाए। और ये वाले तीन बोल्ट्स हैं इनको वैसे तो वन के जी एम के ऊपर टॉर्क करना होता है, लेकिन मैं इनको टॉर्क नहीं करने वाला हूँ because servicing के टाइम पे सबसे ज़्यादा ऑयल ड्रेन बोल्ट के अलावा अगर कोई चीज़ ओपन होती है तो वो ये वाले तीन बोल्ट्स हैं। और जब एक बोल्ट बार बार लूज़ होता है और टाइट होता है तो उसकी और उसके जो थ्रेड्स हैं उनकी स्ट्रेंथ है वो उतनी नहीं रहती है जितनी एक नए बोल्ट और उसके थ्रेड्स की रहती है। तो इनको जस्ट हैंड टाइट करें और उसके बाद थोड़ा सा टाइट और कर दें। अगर इसके ऊपर आप वन के जी एम टॉर्क अप्लाई करने चलेंगे तो चांसेस हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि हंड्रेड परसेंट होगा, लेकिन चांसेस हैं कि या तो ये बोल्ट टूट जाएगा या फिर इसके जो थ्रेड्स हैं वो स्लिप हो जाएंगे। और ये एक ऐसी चीज़ है जो कि अगर लीक करेगी तब हम इसको और टाइट कर सकते हैं, या फिर इसका जो फेस है वो डैमेज हो गया होगा तो यहाँ पर थोड़ा थ्री बॉन्ड लगा सकते हैं। लेकिन बोल्ट्स टूट जाएंगे तो ये कैप लगाने की जो एक मिनट की जॉब है वो फिर से एक नाइटमेयर में कन्वर्ट हो जाएगी।
Alright guys, so that's about the part one. अब बाकी की जो प्रोसेस है वो आपको पार्ट टू में देखने के लिए मिलेगी, और उसके लिए अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, अदरवाइज सर्च करके देख लेना। तो बस यही था इस वाले वीडियो के लिए, फिर मिलेंगे कभी किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।